प्रश्न एक, अंकों चार शून्य तथा नौ से बनने वाली पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या क्या है? तो चार शून्य और नौ से बनने वाले पाँच अंकों की छोटी सी छोटी संख्या यहाँ पे बताना है। तो देखिए चार शून्य और नौ से बनने वाली पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या, तो चार शून्य नौ में सबसे छोटा कौन है? शून्य है, लेकिन शून्य को हम पहले नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले किसको रखेंगे? चार को, क्योंकि चार छोटा है नौ से, तो चार को हम पहले लिख लेंगे। पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या बनाना है, तो देखिए अब यहाँ पे शून्य लिख लेंगे, तो चार शून्य नौ, यहाँ पे तीन अंक तो दिया हुआ है, तो यहाँ शून्य को दो बार और लिख लेंगे और फिर नौ को लिख लेंगे। तो ये हो गया चार शून्य नौ से बनने वाली पाँच अंकों की छोटी से छोटी संख्या चालीस हजार नौ। क्या हो गया ये? चालीस हजार नौ। तो शून्य को हम तीन बार लिख लेंगे, ठीक है, क्योंकि सबसे छोटी संख्या बनाना है पाँच अंकों की। अगर हम चार को तीन बार लिखेंगे तो सबसे छोटी संख्या नहीं होगा। जैसे यहाँ पे देखिए, अगर हम चार शून्य, फिर अगर हम चार को ही दो बार और लिख दें तो ये देखिए चालीस हजार चार सौ उनचास हो जाता है, और यहाँ पे क्या हुआ चालीस हजार नौ, तो ये छोटा हुआ चालीस हजार चार सौ उनचास से, यानी चार शून्य नौ से बनने वाले पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या हो गया चालीस हजार नौ, यानी इससे कोई और इससे छोटी संख्या बन नहीं सकता है पाँच अंकों की चार शून्य नौ का प्रयोग करके। तो इसका उत्तर हो गया चालीस हजार नौ, यानी शून्य को ही तीन बार लिखेंगे और चार को पहले लिखेंगे और अंत में नौ को लिखेंगे, यानी बड़ा संख्या को बाद में लिखेंगे और जो सबसे छोटा है उसको पहले लिखेंगे। प्रश्न दूसरा, संख्या तीस हजार सात सौ छियालीस में किस अंक का स्थानीय मान सबसे अधिक है? तो तीस हजार सात सौ छियालीस, देखिए तीस हजार सात सौ छियालीस में किस अंक का स्थानीय मान सबसे अधिक है? तो देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो छः इकाई स्थान पे है, चार कहाँ पे है? दहाई स्थान पे, सात है सैकड़ा के स्थान पे, शून्य कहाँ पे है? तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार, शून्य हजार के स्थान पे है, तीन कहाँ पे है? तो तीन है दस हजार के स्थान पे, यानी तीन का स्थानीय मान सबसे अधिक है, क्योंकि तीन कहाँ पे है? तीन है दस हजार के स्थान पे, यानी तीन गुना दस हजार करेंगे, तीन गुना दस हजार करेंगे तो क्या आ जाएगा? तीस हजार, यानी तीन का स्थानीय मान क्या हो जाएगा? तीस हजार। तो तीन जो है, तो किस अंक का स्थानीय मान सबसे अधिक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, इसका उत्तर में हम क्या लिखेंगे? इसका उत्तर में लिखेंगे तीन, यानी विकल्प ए इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि तीन का स्थानीय मान सबसे अधिक है, क्योंकि तीन कहाँ पे है? दस हजार स्थान पे है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? तीन। तो यहाँ पे देखिए स्थानीय मान तो निकालना नहीं है, बस इसका उत्तर हम तीन दे देंगे, ठीक है, क्योंकि जो बायां तरफ रहेगा अंक उसी का स्थानीय मान सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि इधर से तो यानी दायां तरफ वाला का स्थानीय मान, दायां तरफ जो अंक है उसका स्थानीय मान बायां तरफ जो अंक है उसका स्थानीय मान से कम होता है, ठीक है। जैसे इसको इस तरफ से गिनते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो सबसे जो बायां तरफ वाला अंक का स्थानीय मान क्या होगा? सबसे अधिक होगा। तो तीस हजार सात सौ छियालीस में किस अंक का स्थानीय मान सबसे अधिक है? तो इसका उत्तर तीन होगा। प्रश्न तीन, संख्या पाँच हजार छः सौ नौ में छः का स्थानीय मान है, तो पाँच हजार छः सौ नौ, पाँच हजार छः सौ नौ में छः का स्थानीय मान, तो देखिए छः कहाँ पे है? तो इकाई दहाई सैकड़ा, छः कहाँ पे है? सैकड़ा के स्थान पे है, यानी सैकड़ा मतलब होता है सौ, तो सौ से गुना कर देंगे, क्योंकि छः का स्थानीय मान पूछ रहा है, तो छः कहाँ पे है? इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा के स्थान पे है, तो छः गुना सौ क्या होगा? छः सौ, यानी पाँच हज़ार छः सौ नौ में छः का स्थानीय मान क्या हो जाएगा? छः सौ, तो इसका उत्तर होगा छः सौ, यानी विकल्प सी इसका उत्तर होगा। तो पहला में देखिए, पहला में विकल्प बी में सही उत्तर दिया है, तो बी में हम टिक लगाएंगे, ठीक है। पहला प्रश्न में बी में चालीस हजार नौ दिया है, तो ये सही उत्तर है, यानी बी में टिक लगाएंगे। दूसरा में तीस, दूसरा में उत्तर क्या आया? तीन। तो तीन जो है विकल्प ए में है, यानी विकल्प ए में इसका सही उत्तर होगा, विकल्प ए में टिक लगाएंगे। तीसरा में उत्तर क्या है इसका? छः सौ। तो छः सौ कहाँ पे है? सी में, विकल्प सी में है, तो सी, विकल्प सी में हम टिक लगाएंगे। इसका सही उत्तर होगा विकल्प सी यानी छः सौ। प्रश्न चार, छियालीस हजार आठ सौ नब्बे में चार के स्थानीय मान तथा अंकित मान में क्या अंतर होगा? तो प्रश्न चार क्या है? छियालीस हजार आठ सौ नब्बे में चार के स्थानीय मान तथा अंकित मान में क्या अंतर होगा? तो देखिए छियालीस हजार आठ सौ नब्बे में चार के स्थानीय मान, तो चार का स्थानीय मान क्या होगा? तो चार का स्थानीय मान, चार कहाँ पे है? स्थान, चार कौन से स्थान पे है? तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। चार कौन से स्थान पे है? दस हजार के स्थान पे है, यानी चार गुना दस हजार करेंगे तो हो जाएगा चालीस हजार। तो चार का स्थानीय मान हो गया चालीस हजार, ठीक है। तो कह रहा है स्थानीय मान तथा अंकित मान में क्या अंतर होगा? तो चार का स्थानीय मान हो गया चालीस हजार और चार का अंकित मान, तो चार का अंकित यानी चार का अंकित मान चार ही होगा, ठीक है। अंकित मान जिस संख्या का पूछ रहा है वही संख्या हो जाएगा, तो चार का अंकित मान चार होगा। अगर छः का अंकित मान पूछता तो छः हो जाता, आठ का अंकित मान आठ होगा, यानी जिस संख्या का अंकित मान पूछ रहा है वही संख्या खुद होगा। तो चार का अंकित मान क्या होगा? चार। अब कह रहा है अंतर, अंतर मतलब घटा देना है, तो चार, ये चालीस हजार में से चार को घटा देंगे, तो चार का स्थानीय मान यानी छियालीस हजार आठ सौ नब्बे में चार का स्थानीय मान और चार का अंकित मान को घटा देना है, यानी अंतर इसका ज्ञात करना है। तो अंतर मतलब घटाना, तो घटा देंगे, दस में से चार गया छः, नौ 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 और ये हो गया तीन, यानी उनचालीस हजार नौ सौ छियानवे, उनचालीस हजार नौ सौ छियानवे, यानी विकल्प सी में इसका सही उत्तर दिया है, तो विकल्प सी में हम टिक लगाएंगे, विकल्प सी। प्रश्न पाँच, छब्बीस लाख चौंतीस हजार दो सौ इक्यावन की अपेक्षा पैंतीस लाख सात सौ पचास कितना अधिक है? तो क्या कह रहा है? छब्बीस लाख चौंतीस हजार दो सौ इक्यावन की अपेक्षा पैंतीस लाख सात सौ पचास कितना अधिक है? तो पैंतीस लाख सात सौ पचास कितना अधिक कह रहा है, किसके अपेक्षा? तो छब्बीस लाख छब्बीस लाख चौंतीस हजार दो सौ इक्यावन की अपेक्षा। तो बस पैंतीस लाख सात सौ पचास में से छब्बीस लाख चौंतीस हज़ार दो सौ इक्यावन को घटा देंगे तो इसका उत्तर क्या आ जाएगा? दस में से एक गया नौ, ये हो गया चार, चौदह में से पाँच गया नौ, ये हो गया छः, छः में से दो गया चार, दस में से चार गया छः, नौ में से तीन गया छः, ये हो गया चार, चौदह में से छः गया आठ, दो में से दो गया शून्य, यानी आठ लाख छियासठ हज़ार चार सौ निन्यानवे। तो पैंतीस लाख सात सौ पचास छब्बीस लाख चौंतीस हज़ार दो सौ इक्यावन से आठ लाख छियासठ हज़ार चार सौ निन्यानवे अधिक है। तो इसका उत्तर होगा, तो ये कौन से विकल्प में दिया है? बी में। ठीक है, तो इसका उत्तर होगा विकल्प बी, यानी बी में हम टिक लगा देंगे। तो बस घटा देना है इसमें। प्रश्न छः, संख्या सात हजार नौ सौ तिरानवे का विस्तारित रूप में मान होगा। तो सात हजार नौ सौ तिरानवे का विस्तारित रूप क्या होगा? तो हम सात हजार नौ सौ तिरानवे को हम लिख सकते हैं, देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार, सात का कौन से स्थान पे है? हजार के स्थान पे, तो सात का स्थानीय मान क्या होगा? सात हजार जोड़ नौ कौन से स्थान पे है? तो इकाई दहाई सैकड़ा, सैकड़ा मतलब सौ, तो नौ को सौ से गुना करेंगे यानी नौ सौ जोड़, अब ये नौ इकाई दहाई, दहाई के स्थान पे है यानी दस, दहाई मतलब दस होता है, तो नौ को दस से गुना करेंगे यानी नौ गुना दस नब्बे जोड़ तीन, ये हो जाएगा इसका विस्तारित रूप। तो सात हज़ार नौ सौ तिरानवे का विस्तारित रूप हो जाएगा सात हज़ार जोड़ नौ सौ जोड़ नब्बे जोड़ तीन। तो सात हज़ार नौ सौ तिरानवे का विस्तारित रूप का मान क्या होगा? सात हज़ार जोड़ नौ सौ जोड़ नब्बे जोड़ तीन। तो देखिए सात के बाद तीन अंक है तो तीन शून्य देंगे सात पे, फिर जोड़ का चिन्ह, नौ के बाद दो अंक है तो दो शून्य देंगे नौ पे, फिर नौ के बाद एक अंक है तो एक शून्य देंगे, फिर तीन, तीन के बाद कोई अंक नहीं है तो बस तीन लिख लेंगे और सबको जोड़ देंगे। तो सात हज़ार हो गया जोड़ नौ सौ जोड़ नब्बे जोड़ तीन, इसका उत्तर होगा। तो ये दिया है विकल्प ए में, यानी इसका उत्तर हो जाएगा विकल्प ए, इसका सही उत्तर होगा विकल्प ए, इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न सात, वह कौन छोटी से छोटी संख्या है जिसे किसी सम संख्या में जोड़ने या घटाने पर विषम संख्या प्राप्त होगी? तो क्या कह रहा है प्रश्न में? कह रहा है वह कौन छोटी से छोटी संख्या है जिसे किसी सम संख्या में जोड़ने या घटाने पर विषम संख्या प्राप्त होगी। तो मान लीजिए सम संख्या क्या है, कौन है, दो से शुरू होता है, तो सम संख्या हम कोई भी सम संख्या यहाँ पे ले लेंगे, दो चार छः आठ। सम संख्या मतलब क्या हुआ, जो दो से विभाजित हो, तो सम संख्या हो गया दो चार छः आठ दस, जो यानी जो, जो भी संख्या दो से विभाजित हो जा रहा है वह क्या है, सम संख्या है। तो हम दो ले लेते हैं यहाँ पे सम संख्या। अब इसमें देखिए वह कौन छोटी सी छोटी संख्या है जिसे किसी सम संख्या में जोड़ने या घटाने पर विषम संख्या प्राप्त होगी। तो विषम संख्या यानी दो के बाद विषम संख्या क्या आता है, तीन। दो के बाद विषम संख्या क्या आता है, तीन। तो अगर इसमें हम एक जोड़ दें तो विषम संख्या प्राप्त हो जाएगा, और दो में अगर एक को घटा दें तो भी विषम संख्या प्राप्त होगा। एक भी विषम संख्या है और तीन भी विषम संख्या है। तो कोई भी सम संख्या में एक जोड़ेंगे, एक सबसे छोटा संख्या है जिसको जोड़ने पे विषम संख्या ही आता है और घटाने पे भी विषम संख्या आता है। तो देखिए सम संख्या में सबसे छोटी संख्या एक है जिसे जोड़ने पे भी विषम संख्या आता है और घटाने पे भी विषम संख्या आता है। तो सम संख्या में अगर एक जोड़ दें तो विषम संख्या आ जाएगा, और सम संख्या में अगर एक को घटा दें तो भी विषम संख्या आएगा, क्योंकि एक और तीन क्या है, विषम संख्या है। तो ये तो बस समझाने के लिए था। इसका उत्तर हो जाएगा एक। इसका उत्तर क्या होगा, एक, यानी विकल्प बी। तो विकल्प बी में एक दिया है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सही उत्तर बी होगा, विकल्प बी। क्योंकि किसी भी सम संख्या में एक को जोड़ेंगे या घटाएंगे, जोड़ने पे भी विषम संख्या आएगा और घटाने पे भी विषम संख्या आएगा। तो वह कौन सी छोटी सी छोटी संख्या है जिसे किसी सम संख्या में जोड़ने या घटाने पर विषम संख्या प्राप्त होगी, वह कौन है, एक है। क्योंकि अगर दो जोड़ेंगे, देखिए दो में दो जोड़ेंगे तो चार आ जाएगा जो कि सम संख्या है। अगर तीन जोड़ेंगे तो विषम संख्या आएगा, ठीक है, दो में तीन जोड़ेंगे तो विषम संख्या आएगा, लेकिन सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है इसीलिए एक होगा इसका उत्तर।